नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Mobile Se कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट कैसे कर सकते हो। आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है प्ले स्टोर में। तो यहाँ पे आप प्ले स्टोर में जाइए, यहाँ पे आप सर्च करिए नोको प्रिंट और इस वाले एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। तो इंस्टॉल कर लीजिए। और मैं आपको बता दूं, अगर इस तरह का काम नहीं करता है तो इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है। इस वीडियो के बाद आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर आपको इसे ओपन करना है, यानी एप्लीकेशन को, और यहाँ पे चाहिए आपको एक ओटीजी जो आपके फ़ोन में लगती हो। तो यहाँ पे हमारे पास एक ओटीजी है, आप देख सकते हैं। तो ओटीजी ले लीजिए, ये आपको मार्केट में तीस से चालीस रुपये तक की मिल जाएगी। और यहाँ पे आपका जो यूएसबी वाला हिस्सा है जो आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में लगता है प्रिंटर का, आपको इसे निकाल के अपने फ़ोन में लगा लेना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आपके पास ये वाला पेज आएगा, ओके करने को कहता है, ओके कर दीजिए, आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। और यहाँ पे अगर आपका ओटीजी कनेक्शन अंदर से चालू होता है, यानी ओटीजी ऑन ऑफ करना पड़ता है, तो उसे ऑन कर दीजिए। फिर कंटिन्यू पे क्लिक करें। इसके बाद आपके प्रिंटर के हिसाब से ये एक फ़ाइल डाउनलोड करेगा जो कि ऑटोमेटिक हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हो रही है। यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद आप बैक करोगे तो आपके पास ये वाला पेज आएगा। नीचे की तरफ आपको प्रिंटर दिखाएगा, आपका प्रिंटर कनेक्ट होना चाहिए इस दौरान। यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट पे क्लिक करें, जो भी डॉक्यूमेंट होंगे आपके यहाँ पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे हमारा रिज्यूम है। बाकी इसके अलावा अगर आप बैक करोगे तो यहाँ पे आपको फ़ोटोज़ एंड इमेजेस भी मिल जाएगा, आप इसे भी देख सकते हो। तो यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं और ये रहा विकास रिज्यूम, यानी हमारा रिज्यूम। हम इस पर क्लिक करते हैं और कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे दिखा दिया है कि आपका जो प्रिंट है कैसा दिखाई देगा। आपको प्रिंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे कह रहा है पेज वन, जितने पेज होंगे दिखा देगा। और हमारा प्रिंटर चालू हो चुका है और ये प्रिंट ले रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको इसे कैंसिल नहीं करना है इस दौरान, वरना आपका जो प्रिंट है वो रुक जाएगा और आपको ओटीजी को हिलाना भी नहीं है। तो हम इसको होने देते हैं। ये आप देख सकते हैं कि हमारा प्रिंट आ रहा है और हमारा जो रिज्यूम है वो प्रिंट वो प्रिंट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन दिखा रहा है, आपको ओके पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जो प्रिंट है वो प्रिंट निकल जाएगा। तो ऐसा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और अगर ये तरीका काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए मैंने एक और वीडियो बनाई है, आप उसको भी देख सकते हैं।